क्या आप भी चाहते हैं अपना ऐसा ब्राइडल लुक जो बिल्कुल रॉयल लुक लगे?
चेक देते रहो पोज देते रहो।
तो कंटिन्यू रहिए मेरी वीडियोस के साथ और मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे मैंने एक प्यारी सी ब्राइडल को उसका फेवरेट रॉयल लुक दिया जो वो चाहते थे।
आपके बाद एक रील
तो ये हमारी ब्राइड हैं, इनका बिना मेकअप का लुक दिखा सकती हूँ मैं आपको।
नहीं बनवा रही वीडियो।
और ये हम आपका मेकअप स्टार्ट कर चुके हैं। तो सबसे पहले मैंने हुडा की पैलेट ली है, इनका फेस मैंने अच्छे से सीटीएम कर दिया है, मॉइस्चराइज़ कर दिया, क्लींजिंग कर दिया, टोनिंग भी कर दिया।
संभाल लेना अंजलि हैं।
Then उसके ऊपर फिर मैं आइज़ का मैंने बेस बनाया है।
हाँ हाँ बिल्कुल आओ। थोड़ी सी बनाना फिर कट कर देना आपको थोड़ी सी।
उसके बाद हुडा का पैलेट लिया है मैंने नॉटी, तो आप भी ले सकते हो, बहुत अच्छा पैलेट है, अराउंड थ्री थाउजेंड से ऊपर का ही आता है, बट पैलेट
हम्म।
Shefali दी मेरी आईज थोड़ी बड़ी बड़ी कर देना क्योंकि बहुत छोटी है।
बहुत औसम है, बहुत अच्छे रिजल्ट हैं इसके। तो मैंने सबसे पहले आई मेकअप स्टार्ट कर दिया है और क्लाइंट मुझसे बहुत बातें भी कर रहे थे और मुझे भी मेरे क्लाइंट से
हाँ मैं मेकअप आर्टिस्ट हूँ कोई मैजिशियन थोड़ी हूँ जो बड़ी कर दूँ।
नहीं मुझे नहीं पता मेरी आईज बड़ी
बातें करना बहुत पसंद है,
कोशिश
लगनी
क्योंकि मैं
करेंगे।
चाहिए।
चुप तो रह ही नहीं सकती, वो आप देख ही रहे होगे वीडियोस में, है ना।
ठीक है I trust you.
तो मैंने इनका आई मेकअप जो है बहुत सटल मेकअप करा, बहुत ओवर नहीं करा। और मैंने एक प्यारा सा क्रीज़ भी बनाया इनकी आईज़ पे, आप देख सकते हो मैंने लेंस भी लगाया है।
आईज ओपन करो ऊपर देखना। और दोबारा खोलो।
और कोशिश करें ब्राइडल को या इंगेजमेंट मेकअप्स को आप लेंस ज़रूर दें, ना ले वो अलग बात है, बट दोगे तो एक अच्छा लुक क्रिएट होगा, है ना। आप देख सकते हो मैंने क्रीज़ जो है वो बहुत ही अच्छी बनाई है।
मेकअप तो हम ये बोल दिया हमने
क्रीज़ बनाते टाइम बहुत ध्यान रखें, क्योंकि हल्की भी क्रीज़ ऊपर नीचे हुई तो पूरा मेकअप का जो लुक है ना वो ख़राब हो जाना है। उसके बाद क्रीज़ के बाद मैंने क्या किया है, साइड साइड में थोड़ा इनको मैंने स्मोकी लुक दिया है, जो मुझे स्मोकी लुक बहुत पसंद है और मैं सारे मेकअप्स में थोड़ा स्मोकी टच देती ही देती हूँ, चाहे वो पार्टी मेकअप हो, इंगेजमेंट मेकअप हो, चाहे ब्राइडल मेकअप हो, मुझे बहुत पसंद है। बाकी क्लाइंट के अकॉर्डिंग भी हम काम करते हैं, अगर क्लाइंट को नहीं पसंद है तो बिल्कुल नहीं देती। अब मैं लाइनर लगा रही हूँ, लाइनर मैं लगा रही हूँ यूरोप गर्ल का, जो ऑलमोस्ट मेरा ख़त्म हो चुका है। अब मुझे लाने जाना है, मेरी एक दो ब्राइड और हैं तो मैं सोच रही हूँ ले ही आऊँ, नहीं तो फिर लाइनर के बिना कैसे काम चलेगा। और बेस मैंने प्रॉपर बना दिया, सॉरी मैंने बेस की वीडियोस बनाई नहीं क्योंकि मैं बहुत बिज़ी थी
Angle अच्छा नहीं है।
बढ़िया लग रहा है ना?
और बहुत सी वीडियोस हम नहीं बना पाए हैं। जूड़ा हमारी क्लाइंट को चाहिए था जो पूरा भरा हुआ फ्लावर वाला जूड़ा हो। उनको मेरा काम बहुत अच्छा लगा और मुझे भी उनका काम करके बहुत अच्छा लगा और मैंने उनके अकॉर्डिंग उनका सारा सर्विस दिया।
मेरे
उनको सच में काम अच्छा लगा और मुझे भी अच्छा लगा कि मेरे क्लाइंट्स मेरे काम से सेटिस्फाइड हैं।
नीचे करो। नहीं नहीं हाथ में थोड़ा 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 बस बस थोड़ी थोड़ी करो थोड़ी
और जो जिसको भी party makeup, engagement makeup, bridal makeup करवाना हो मुझे बिंदास कांटेक्ट कर सकते हैं या किसी को भी बता सकते हैं मेरे काम के बारे में।
चेंज करते रहो। चेंज कर लो पोज
गारंटी है काम आपको अच्छा मिलेगा। और देख लीजिए मेरी ब्राइडल जो है वो रेडी हो चुकी हैं, तो हम इनका शूट कर रहे हैं क्योंकि थोड़ा सा टाइम था तो मैंने सोचा चलो शूट कर लेते हैं।
चेंज। लोग मुझे आपके बाद
और ये सेटअप भी मैंने बनाया है स्पेशली शूट करने के लिए, क्योंकि फ़ोटोज़ के टाइम पे थोड़ा पीछे का जो एरिया है ना वो बहुत मैसी आता है, तो मुझे इतना समझ में नहीं आता, तो मैंने
एक तो लहंगा इतना मोटा नहीं
उसमें मिरर भी
सोचा थोड़ा सा हम अच्छा लुक दे देते हैं ताकि जो हमारी मेकअप्स की वीडियोस या पिक्स हैं उसमें थोड़ा रॉयल लुक आ सके।
बहुत अच्छा लग रहा है मतलब मैं बोल नहीं सकती कितना अच्छा लग रहा है।
और वो मैंने किया और मुझे सच में मेरा सेटअप जो है वो बहुत अच्छा लगा।
लास्ट टाइम मैं आपसे ना प्रिंसेस बन के गई थी।
आप लोग भी प्लीज़ बताइएगा जो मैंने सेटअप करा है वो कैसा लगा। हालाँकि ये सिर्फ़ एक दिन के लिए ही करा था, वो हमने दोबारा से हटा दिया है, बट पर्दे वो लगे हुए हैं अभी तक।
Thanks to you.
और मेरे क्लाइंट मेरे काम से बहुत खुश हैं, तो मैंने अपने क्लाइंट को बहुत सी किस्सी भी दी। और आप देख सकते हो हमारी ब्राइडल का रॉयल लुक।
देती रहो पोज देती रहो।
इनको लिपस्टिक चाहिए थी बिल्कुल डार्क कलर की, तो मैंने लिपस्टिक में तीन चार शेड मिलाए, उसके बाद भी डार्क नहीं हो रहा था तो मैं हल्का सा इंगलॉट का काजल मिक्स कर दिया, जिससे उनका फेवरेट लिपस्टिक तैयार हो चुका है।
ओके बंद। एक रील।
और इनको लगा दिया मैंने लिपस्टिक और ये बहुत ही प्यारी लग रही है। तो जिसने मुझे सब्सक्राइब नहीं कराया तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें। Thank you.